हेलो एवरीवन, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल पर। आज की वीडियो में मैं आपको एक पुराने दुपट्टे से किचन के लिए तीन बहुत ही यूजफुल आइटम बताने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी और आपकी किचन में ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। तो आप इस वीडियो को पूरी देखें ताकि आप भी कोई ऐसे पुराने दुपट्टे से अपनी किचन के लिए यूजफुल आइटम बना सकें। तो देखिए, यहाँ पर मैंने एक पुराना दुपट्टा लिया है, ये वेस्टेज पड़ा था तो मैंने सोचा किचन के लिए कुछ आइटम बना लूँ इससे। और मैंने ली है यहाँ पर ये पतली वाली इलास्टिक, आप ऐसी कोई भी इलास्टिक ले सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ से दुपट्टे को इसे फोल्ड करेंगे। इसमें से मैं तीन चार आइटम बनाऊंगी एक ही दुपट्टे में से। तो सबसे पहले यहाँ से मैं ग्यारह इंच फोल्ड करूँगी, क्योंकि मैं जो आइटम बना रही हूँ इसकी चौड़ाई में बाईस इंच रखूँगी। तो यहाँ से मैं ग्यारह इंच इस तरह से फोल्ड कर लूँगी, ये देखिए। और इसको मैं राउंड में बनाऊंगी। तो ग्यारह इंच मैंने ऐसे मोड़ा है, अब ग्यारह इंच मैं इसको ऐसे मोड़ लूँगी। और यहाँ पर मैं इंच टेप की मदद से इसमें राउंड में ऐसे निशान लगा कर इसकी कटिंग करूँगी। अब इसके बाद में देखिए मैं दूसरा आइटम भी राउंड में ही बनाऊंगी, तो उसके लिए भी मैं ऐसे ही कटिंग कर लूँगी। आप अपने साइज़ के हिसाब से कट कर सकते हैं। मैं अपने साइज़ के हिसाब से इसको कट कर रही हूँ, जितना बड़ा छोटा मुझको बनाना है उतना ही मैं ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको ग्यारह इंच से थोड़ा सा कम रखूँगी, जो मैंने पहले कट किया है उससे थोड़ा सा मैं इसको कम रख रही हूँ। यहाँ पे देखिए मैं साढ़े दस इंच की गुलाई में इसको कट कर रही हूँ। इसमें भी मैं राउंड में इस तरह से निशान लगा लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसे छोटे छोटे आइडियाज़ हम हमारे बहुत ही कई बार हमको यूजफुल हो सकते हैं। जैसे वेस्टेज दुपट्टे या फिर कोई साड़ी हो आपके पास, उसमें से आप इस तरह के आइटम बना सकते हैं। ये बहुत ही यूजफुल आइटम है, ये आपको बाद में पता चलेगा कि मैं क्या बना रही हूँ और ये हमारे क्या यूज आएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने राउंड में कट किया है। अगर आपका कोई खिसकने वाला कपड़ा है तो आप इस पे पहले इस तरह से मोड़ के और इस पे सिलाई लगा लीजिए चारों तरफ। जैसे कोई कपड़ा ऐसा होता है जिसमें से धागे वगैरह निकलते हैं तो आप सिलाई लगा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो ये वेस्टेज है साइड में, इसको भी हम वेस्टेज नहीं जाने देंगे, इसका भी हम यूज करेंगे। तो यहाँ से मैंने ऐसे फोल्ड किया। अब मैं इससे दो दो इंच एक्स्ट्रा इसकी कटिंग कर रही हूँ, ये देखिए।
तो इसको हम यहाँ से ऐसे मोड़ेंगे जैसे हम नेफा बनाते हैं और फिर हम इसको ऐसे मोड़ के इस पर सिलाई लगाएँगे। तो ये जो बचा हुआ दुपट्टा है, इसका यूज़ मैं आपको बाद में बताऊंगी, पहले हम वो आइटम तैयार कर लेते हैं। तो चलिए हम मशीन पर चलते हैं। फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया, अगर आपका खिसकने वाला कपड़ा है, जैसे धागे वगैरह निकलते हैं, तो उसमें आपको पहले सिलाई लगानी पड़ेगी। तो मेरा कपड़ा ये बहुत ही मतलब ठीक ठाक है, इसमें से धागे नहीं निकलते हैं, मैं इस पर सिलाई नहीं लगा रही हूँ। तो यहाँ पे मैं 20 इंच की ये इलास्टिक कट कर रही हूँ। आपको अपने मेजरमेंट के हिसाब से इलास्टिक लेनी है। तो यहाँ पे मैंने 20 इंच की ये इलास्टिक कट की है। अब इसको मैं ऐसे मोड़ते हुए और इसमें अंदर में जैसे हम सलवार के नेफे में डोरी डालते हैं उस तरीके से हम इसको इस इसके अंदर डाल लेंगे। आप चाहें तो पहले इसको फोल्ड करके पीछे आप इस इलास्टिक को डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसको साथ में ही डाल लूँगी। इलास्टिक पे आपको सिलाई नहीं लगानी है, इलास्टिक आपको फ्री रखनी है और इस तरह से आगे की तरफ खींचते रहना है। कपड़े को पीछे करते जाइए और इस पूरे कपड़े को इसमें एडजस्ट कर लीजिए। यहाँ पे हम इलास्टिक के ऊपर सिलाई लगा देंगे जॉइंट पे, ताकि यहाँ पे ये फिक्स हो जाएगी, तो ये इलास्टिक हमारी इधर उधर नहीं जाएगी। तो यहाँ पे ये मैंने इस तरह एक टोपी की तरह बना ली है, तो इसका यूज मैं आपको बाद में बताऊंगी। पहले मैं इस वाले पे भी इसी तरीके से इलास्टिक लगा के कंप्लीट कर लूँगी। तो मैंने उन पे दोनों पे इलास्टिक लगा ली है। अब मैं इस पे देखिए यहाँ पे नेफा फोल्ड करते हुए इसमें डोरी डाल रही हूँ। जो मैंने तीसरा वाला पीस कट किया है उसमें मैंने इस तरह से डोरी डाली है, ये देखिए। अब यहाँ पे मैं इस पे सिलाई लगा रही हूँ। डोरी के नीचे से सिलाई लगाना शुरू किया है मैंने। और यहाँ पे इसको ऐसे समेटते हुए हम इस पे सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, मैंने थोड़ा सा ये लूज ज़्यादा रखा है, आप चाहें तो इसको टाइट भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह से ये टोपी सी बना ली है, आप देख सकते हैं। और इसमें मैंने इस तरह ये डोरी डाली है। अब मैं आपको इनका यूज बता रही हूँ। तो देखिए हमारा जो पहला आइटम है वो हमने, जैसे आपके ऐसे चकला बेलन होते हैं उनको हम सुबह की टाइम धो के रखते हैं तो शाम तक इन पे मक्खियाँ वगैरह बैठती रहती हैं, तो फिर से हमें धोने की इनकी मतलब काम बढ़ जाता है। तो इसलिए आप इस तरीके से पैक करके रख दीजिए, तो जैसे सुबह आप साफ़ करके रखेंगे तो शाम को आपको बिल्कुल फ्रेश मिलेंगे। तो हमने इलास्टिक इसमें इसलिए लगाई है क्योंकि इसको निकालने और डालने में आसानी हो जाएगी।
तो इस तरह से ये पहला यूज आप इसका कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं अपने जो बेलन को यहाँ पर टांग दूँगी, ये देखिए, और नीचे अप, मैंने चकले को इस तरीके से कैसे खड़ा कर दिया है। तो जैसे सुबह की टाइम धोने के बाद में आपको शाम तक इसको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, शाम को आपको बिल्कुल फ्रेश मिलेगा। तो अब हम दूसरे आइडिया की तरफ चलते हैं। जैसे हम इस तरह जाली में चावल उबाल के निकालते हैं तो ये जाली में फंस जाते हैं और साफ़ करने में बहुत टाइम लगता है। धीरे धीरे हमारी जाली है जो रुकने लगती है। तो इसलिए देखिए आप इस तरह से आप जाली लीजिए और उसके ऊपर ये कवर लगा दीजिए। ये बिल्कुल पतले कपड़े से हमने बनाया है दुपट्टे से, और इसमें आप इस तरह चावल निकाल सकते हैं। तो आपका जो जाली को साफ़ करने का समय है वो भी बच जाएगा और आपकी जाली रुकेगी भी नहीं। और बहुत ही इजी है ये बनाना और आप इसका बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, तीसरा जो आइडिया है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। जो बचा हुआ दुपट्टा है इसमें भी हम इसी तरह से इलास्टिक लगा के और जैसे हम बर्तन इसमें धो के साफ़ करके मैं इसमें रख लेती हूँ, तो इस तरह का आपको टफ रखना चाहिए बर्तन के लिए। फिर उसमें हम इस तरीके से कपड़े को बांध भी सकते हैं या फिर आप इलास्टिक भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने पहले उनमें इलास्टिक लगाई है। तो आप इस तरह ढक के रखेंगे, जैसे सुबह आपने बर्तन धो के रखे और इस तरह ढक दिए तो शाम तक आपके बर्तन बिल्कुल फ्रेश रहेंगे। हम बर्तनों को खुला छोड़ देते हैं तो उन पे मक्खियाँ वगैरह बैठती हैं और हमें पता भी नहीं चलता है कि उन पे कितनी गंदगी हो जाती है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.